Good morning childrens. How are you? Are you fine? Okay. सभी चिल्ड्रंस को मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। ठीक है, आप सबको नया साल की बहुत बहुत बधाइयाँ हो, मुबारक हो आप सबको। तो आज हम पढ़ेंगे English book number four and page number forty four. पहले तो आप ये देखिए, मैंने चार बुक्स अपनी कंप्लीट हो रही है, तो ओ लेटर तक हो, हो चुका है अपना, ठीक है, और पी लेटर तक, ठीक है, पी लेटर तक हमारी एक्सरसाइज भी हो चुकी है, वर्ड्स भी रीड हो चुके हैं। और अब हम कुछ एक्सरसाइज है L M N O P तक, वो हम करेंगे, ठीक है। तो आज हम कुछ एक्सरसाइज करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. देख, देखिए यहाँ पर write the missing letters in each set. यहाँ पर ये चार तरह के सेट दिए गए हैं, इसमें क्या कर रहे हैं, वर्ड्स राइट हो रहे हैं कुछ कुछ, और कुछ कुछ ब्लैंक छोड़ रखे हैं, मिसिंग कर रखे हैं, तो उनको आपको इस तरह जमाना है, ठीक है। कौन कौन से नंबर रह गए यहाँ पे, इस तरह आपको यहाँ पर राइट करना है। तो यहाँ पर जो राइट अक्षर है वो देखिए आप, यहाँ पर एल राइट है, यहाँ पर तो एल के जस्ट बाद क्या आएगा, एम आएगा। एल और एन इन दोनों के बीच में क्या आएगा, एम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम एम राइट करेंगे, ठीक है। एम के बाद में एन हो गया, एन के जस्ट बाद क्या आएगा, ओ आएगा, ठीक है। एन और पी के बीच में क्या आता है, मिड में क्या आएगा, ओ आएगा, ठीक है। इस तरह ये क्या बन जाएगी पूरी line, L M N O P, ठीक है, L M N O P, ये पूरी लाइन हमारी इस तरह बन गई है मिसिंग लेटर की, ठीक है। अब हम नेक्स्ट लाइन देखेंगे। सेकंड अपना यहाँ पर ये ब्लैंक छोड़ दिया गया है, यहाँ पर आ रहा है आपका एम लेटर। तो एम लेटर से पहले क्या आता है, आप बोल के देखेंगे ए बी सी डी में, A B C D E F G H I J K L M, M आया, तो एम से पहले क्या आया, एल लेटर आया, तो एल हम यहाँ पर मिसिंग है, तो एल यहाँ पर राइट करेंगे, ठीक है। अब फिर देखेंगे एम, एम के जस्ट बाद क्या आ रहा है आपका, एन, ठीक है, क्या आ रहा है, एन आ रहा है, और एन और एक और मिसिंग है, ओ है, तो एन के बाद ओ और ओ के बाद पी यहाँ पर राइट है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, एन और पी, एन और ओ, ठीक है। इस तरह ये लाइन क्या बन गई, L M N O P. ये जो मिसिंग लेटर हैं वो आपको यहाँ पर राइट करने हैं, ठीक है। तो ये एल मिसिंग था, एन मिसिंग था, ओ मिसिंग था, तो कंटिन्यू इस तरह आप रीड करेंगे इसको, L M N O P, ठीक है। इसी तरह आप यहाँ पर देखेंगे, ये तो हो गया कैपिटल, यहाँ पर कैपिटल राइट थे तो हमें कैपिटल ही राइट करना है, यहाँ पर स्मॉल राइट है तो हमें स्मॉल राइट करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या देखेंगे, कैपिट स्मॉल का एल यहाँ पर राइट हो रहा है, ठीक है। तो एल के बाद क्या आएगा, जस्ट एम आएगा। तो हम क्या करेंगे? एम लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है? एम के जस्ट बाद एन यहाँ पर राइट हो रहा है, ठीक है? स्मॉल का। फिर उसके बाद में क्या लिखेंगे? ओ लिखेंगे। ओ के बाद क्या आ रहा है? पी आ रहा है स्मॉल का, ठीक है? तो इस तरह हम देखेंगे L M N O P, इस तरह आपका ये L M N O P small का हो गया। इसी तरह आप यहाँ पर राइट करेंगे, ये कैपिटल का हो गया एल, यहाँ पर एम एन लिखना है, ओ यहाँ पर लिखा हुआ है और पी लिखना है। इसी तरह ये हो गया L M N O P, ठीक है। इस तरह आपको ये मिसिंग लेटर यहाँ पर राइट करने हैं, ठीक है। इस तरह मैंने करे। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज देखेंगे, look at the picture and colour the circle with the first name of its name. यहाँ पर आप ये पिक्चर देख रहे हैं, ये वाली पिक्चर, यहाँ पर जो ये जो पिक्चर जिस लेटर से स्टार्ट हो रही है इनमें से, ठीक है, जैसे ये पिक्चर दे रखी है तो यहाँ देखेंगे कौन से लेटर से स्टार्ट हो रही है। तो ये क्या है, पहले तो ये आप देखेंगे, इसकी आप पहचान करोगे, आइडेंटिटी करेंगे यहाँ पर, ये क्या है, this is a laptop, this is laptop, है ना, दिस इज लैपटॉप. तो लैपटॉप किससे होता है, एल अक्षर से होता है, एल अल्फ़ाबेट से होता है, तो एल अल्फ़ाबेट यहाँ पर है, तो इस बॉक्स को आप कलर कर देंगे, ठीक है। इस तरह आपको ये एक्सरसाइज करनी है। यहाँ पर हम देखेंगे this is mop, this is mop, तो मॉप किस लेटर से होता है, एम लेटर से होता है, तो यहाँ पर एम बॉक्स को हम, एम लेटर वाले बॉक्स को यहाँ पर कलर कर देंगे, ठीक है। इसी तरह हम यहाँ, यहाँ देखेंगे ये क्या है, नेक टाई। नेक टाई किससे होती है स्टार्ट, एन से होती है, तो यहाँ पर हम एन लेटर वाले बॉक्स को कलर कर देंगे। इसी तरह हम यहाँ देखेंगे this is ostrich, O letter से होती है ऑस्ट्रिच, तो यहाँ पर ओ लेटर वाले को बॉक्स को हम कलर कर देंगे। इसी तरह हम लास्ट देखेंगे ये क्या है, दिस इज पर्स. तो पर्स किससे स्टार्ट होता है, पहले हम पिक्चर्स आइडेंटिटी करेंगे, पिक्चर्स के बाद में जो भी अल्फ़ाबेट से ये शुरू होता है उस अल्फ़ाबेट के वर्ड्स को यहाँ पर जो राइट है उसी बॉक्स को हम कलर फिल कर देंगे। इसी तरह आपको पी, पर्स पी से होता है तो यहाँ पर पी राइट कर देंगे, ठीक है। इस तरह आपको ये करने हैं यहाँ पर, ठीक है। आज आपको ये दो पेज की एक्सरसाइज करनी है, ठीक है बच्चों। ओके, नीट एंड क्लीन काम करना है और आपको ये चार नंबर की बुक आपकी कंप्लीट होने जा रही है, तो यहाँ तक का ये आपका सिलेबस आएगा। तो इनको आपको रीड भी करना है, लर्न भी करने हैं, लर्न भी करने हैं, ठीक है। Okay, bye.